संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द इसका लिखित अभ्यास लेकर के आऊंगा, तो अब वो समय आ गया है। आप लोग भी बिल्कुल तैयार हो जाइएगा, रेडी हो जाइएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे ग्राम्य जीवन पाठ का जो लिखित और मौखिक अभ्यास था, जिसमें से हम लिखित अभ्यास कर रहे हैं, मौखिक हम लोग कर चुके हैं। तो आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा। कक्षा नौवीं संस्कृत बिहार बोर्ड gramyajiwanam एकादशा पाठा अभ्यास लिखिता। ठीक है बेटा, चलिए आगे देखेंगे। सबसे पहला हमारा प्रश्न रहेगा आपकी स्क्रीन पर, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा इसमें क्या लिखा हुआ है। अधोलिखित प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया प्रदत्त। देखिए यहां पर लिखा हुआ है अधोलिखित प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया दत्त। ठीक, तो अधा माने नीचे, अधा का मतलब क्या है बेटा यहां, अधा प्लस लिखिता नाम, लिखिता नाम यही लिखा हुआ है। ठीक, अब यहां अधा में, यहां विसर्ग संधि में ओ हो गया है, तो यहां हो गया है अधो, अधो लिखिता नाम, लिखिता नाम ये लिखा है अधो लिखिता नाम। तो नीचे लिखे हुए, अधा मतलब नीचे, नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तराणि माने उत्तरम उत्तरे उत्तराणि, तो प्रथमा का बहुवचन और ये षष्ठी का बहुवचन यहाँ लगा हुआ है, ये षष्ठी का बहुवचन है लिखिता प्रश्नानाम, और उत्तराणि उत्तरम उत्तरे उत्तराणि प्रथमा का बहुवचन, उत्तरों देखिए, और ये हमारा उत्तरों उत्तर को, तो ये द्वितीय का बहुवचन माना जाएगा क्योंकि प्रथमा द्वितीय समान होता है। फलम फले फलानी, फलम फले फलानी, उत्तरम उत्तरे उत्तराणि, उत्तरम उत्तरे उत्तराणि। तो नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तरों को संस्कृत भाषा माने संस्कृत भाषा से दत्त माना दो, संस्कृत भाषा से दो, तो यहाँ भाषा का रूप लगा हुआ है तृतीया का एक वचन, जैसे रमा, रमाम, रमया, यहाँ हो जाएगा भाषा, भाषाम, भाषया। तृतीया विभक्ति ये लिखा है भाष्य, तृतीया विभक्ति का एक वचन संस्कृत भाषया दत्त। मैं ये बता चुका हूं आपको कि ये कहाँ ये बनेगा हमारा मध्यम पुरुष, मध्यम पुरुष एक वचन लोट लकार। कहाँ बनेगा बेटा, लोट लकार। तो ये लोट लकार आपका आज्ञार्थक है, तो आपको आज्ञा दी जा रही है, आपको यहाँ पर आज्ञा सूचक है कि आप लोगों को जो उत्तर देना है वो संस्कृत भाषा के द्वारा देना है। भारतम केसाम देशः अस्ति, भारत कैसा देश है, किसका देश है, भारत किसका देश है, कैसा देश है, केसाम देखिए किसकी, कैसा देश है। तो भारतम में, भारतम में क्या लगा हुआ है, भारत को कैसा देश है, भारतम प्रथमा का एक वचन, भारतम केसाम में षष्ठी का बहुवचन लगा हुआ है, ठीक, और देशा में प्रथमा का एक वचन, अस्ति में प्रथमा का एक वचन, ठीक। तो ध्यान रखना ये जो केसाम बना हुआ है ये हमारा कैसे चलेगा, के काम, देखिए यहां से के कान कई केभ्या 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 केसाम केसु, केभ्या केभ्या केसाम केसु, षष्ठी विभक्ति का बहुवचन लगा हुआ है यहाँ पर भी, ठीक। भारत हमारा कैसा देश है, देखिए कैसा देश है बताइए, ग्रामाणाम, गांव का, गांव का देश है। भारत में कैसा देश है, भारतम ग्रामाणाम देशः अस्ति। इसमें बहुत ज्यादा हमारे यहाँ ग्रामीण क्षेत्र हैं, ठीक, ध्यान रखिएगा। शहरी जीवन हमारे यहाँ पर कम है, लेकिन हमारे यहाँ ग्रामीण जीवन ज्यादा है, इसीलिए केसाम में षष्ठी का बहुवचन तो ग्रामाणाम में भी षष्ठी का बहुवचनांत पद लगा हुआ है, ठीक है बेटा। आगे देखें, दूसरा प्रश्न आपका दिया हुआ है देशे, देश में ग्रामापेक्षया, ग्रामापेक्षया केसाम संख्या क्रमशः वर्धते, गांव की अपेक्षा किसकी संख्या क्रमशः बढ़ रही है, ठीक। तो यहां देखें देशे में सप्तमी विभक्ति का एक वचन, जैसे रामे वैसे ही बनेगा हमारा सप्तमी विभक्ति एक वचन में देशे, जैसे रामे बनता है वैसे ही बनेगा हमारा देशे, बनेगा कि नहीं बनेगा, तो देशे ग्रामे। अब ग्रामापेक्षया, ग्रामापेक्षा, ग्राम प्लस अपेक्षया, ग्राम प्लस अपेक्षया, गांव की अपेक्षा से, गांव की अपेक्षा से, तो यहां आ और यहां आ दोनों मिलेंगे, बड़ा आ बनेगा, ठीक। दोनों मिल मिल करके क्या बना लेंगे, बड़ा आ, तो यहां दीर्घ संधि बनेगी, क्या बनेगी बेटा, दीर्घ संधि, और आ मिल जाएगा तो यहां बनेगा आपका ग्रामा, ग्रामापेक्षया, ग्रामापेक्षया हो गया ना। अब यहां उन्होंने कहा देश में गांव की अपेक्षा, ठीक है, गांव की अपेक्षा से। अब बात करें हम से क्यों आया है आपका, तृतीय विभक्ति लगी हुई है, अपेक्षा के रूप चलेंगे रमा के समान, अपेक्षा, जैसे ये लिखा हुआ है रमा, इसका बना रमा रमाम, रमा रमाम रमया, यहां बनेगा अपेक्षा अपेक्षाम अपेक्षाम अपेक्षया, अपेक्षया, तृतीय विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, लगा है कि नहीं? तो यहाँ हो गया गांव की अपेक्षा से, केसाम माने किसकी, संख्या माने संख्या, क्रमशः माने लगातार, वर्धते वर्धते वर्धेते वर्धन्ति, ऐसे रूप बनेगा। वृद्ध धातु बढ़ने के अर्थ में है और बढ़ने के अर्थ में है तो ये लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप बनेगा आत्मनेपद में। देश में गांव की अपेक्षा से किसकी संख्या क्रमशः बढ़ रही है, तो निश्चित है कि गांव की अपेक्षा से नगर की संख्या बढ़ रही है। केसाम नगराणाम, केसाम नगराणाम संख्या क्रमशः वर्धते। देखो नगराणाम आ गया ना। देश की देश की अपेक्षा देश की देश में और गांव की अपेक्षा से नगरों की संख्या क्रमशः बढ़ रही है और नगरों का जीवन ज्यादा बन रहा है, नगरों का विकास हो रहा है तो नगरों की संख्या बढ़ रही है, अब गांव की संख्या कम हो रही है। ठीक, तो देशे ग्रामापेक्षया नगराणाम संख्या क्रमशः वर्धते। यहाँ पर भी वही जो अभी मैंने यहाँ विभक्तियां बतलाई हैं वो विभक्तियां यहाँ पर भी आपकी लगी हुई हैं। तीसरा नंबर प्रश्न रहेगा, मानवाः काम कल्पयित्वा नगराणाम निर्ममे। मानवों का काम, मानवों को न मानवों मानवों ने किसकी कल्पयित्वा कल्पना करना नगरों में निर्माण किया है, किसकी कल्पना से नगरों का निर्माण किया है। ठीक, तो यहाँ कल्पयित्वा में कल्पयित्वा त्वा प्रत्यय लगा हुआ है, काम में द्वितीय विभक्ति लगी हुई है, कहा काम, ठीक, कया का काम कया। तो और देखें नगराणी नगरम नगरे नगराणी प्रथमा का बहुवचन, निर्ममे यहाँ पर भी निर्माण करने के अर्थ में है, निर्माण सृजन करने के अर्थ में, स्वभौतिकी अपनी भौतिकी। देखिए काम किसकी कल्पना करके, कल्पित्वा मानवाः स्वभौतिकी सुख समृद्धि कल्पित्वा नगराणाम निर्मामे। उन्होंने अपनी भौतिक सुख समृद्धि के लिए नगरों की क्या की, नगरों का निर्माण करवाया और किया, मेहनत की, और ये सब कृत्रिम है। भौतिक मतलब खुद बनाए हुए नगर हैं, प्राकृतिक रूप से तो ग्राम ही है। देखिए स्वस्व काम बोले स्वस्व भौतिकी सुख समृद्धि, स्वस्व भौतिकी सुख समृद्धि कल्पित्वा, मतलब इतना जोड़ा गया है इसमें। इस आंसर में क्या जोड़ा गया, ये इस आंसर में क्या जोड़ा गया है, नगराणाम। इस आंसर में क्या जोड़ा गया है, केसाम ग्रामाणाम। देखिए केवल थोड़ा थोड़ा शब्द आपको जोड़ना है और बाकी आपका प्रश्न में ही सब कुछ रहता है। ठीक, आगे चले। अगला दिया हुआ मानवेभ्या, मानवेभ्या केसाम वस्तूनाम आवश्यकता वर्ते। मानवों के लिए किस कैसी वस्तुओं की आवश्यकता होती है, कौन कौन सी वस्तुओं की आवश्यकता होती है। मानवेभ्यः में देखें षष्ठी चतुर्थी का बहुवचन लगा हुआ है और केसाम षष्ठी का बहुवचन, वस्तु नाम में भी षष्ठी का बहुवचन, आवश्यकता प्रथमा का एक वचन, वर्तते वर्तेते वर्तन्ते, तो ये हमारा लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप लगा हुआ है। वृत्त धातु से वर्त बनता है, ठीक, ध्यान रख लेना। तो मानवेभ्यः जैसे रामेभ्यः वैसे मानवेभ्यः, केसाम का कम कैम कसमय वो आ जाएगा के कान कई केभ्यः केभ्यः केसाम षष्ठी का बहुवचन, वस्तु नाम षष्ठी का बहुवचन। तो किस मानवों को अब किस प्रकार की आवश्यकता हो रही, किस प्रकार की वस्तुओं की, देखिए तीन चीज चार तीन चीजों की होता है। सीधी सीधी बात है कि भोजन, मकान और वस्त्र, तीन चीजों की आवश्यकता होती मानवेभ्यः मानवों के लिए। भोजनम वसनम आवासश्चेति तिस्त्रः आवश्यकता वर्तते, इन तीन चीजों की आवश्यकता मानवों को निश्चित तौर से होती ही है। ठीक, आगे देखेंगे मानवेभ्यः भोजनम वसनम आवासश्चेति, और आवास की, भोजन, रोटी कपड़ा और मकान, ऐसा कह सकते हैं ना, रोटी कपड़ा और मकान। ठीक, चेती आवासस चेती में यहाँ विसर्ग संधि हो जाएगी। आवासः में प्रथमा का एक वचन, वसनम में प्रथमा का एक वचन, भोजनम में प्रथमा का एक वचन, और चा इति तो यहाँ गुण संधि हो जाएगी, चा प्लस इति, आ के बाद ई आने पर ए बन जाता है, आ के बाद ई आने पर ए बन जाता है और ए की मात्रा लग जाएगी तो चेती बन जाएगा। ठीक, यहाँ पर लिखा है ना तिस्त्रा बहुवचनांत रूप लगा हुआ है। ठीक, त्रयः त्रयो तिस्त्रः, ध्यान रखना। तो आवश्यकता वर्तते, आवश्यकता वर्तते। अगला देखें, अद्यत्वे ग्रामेषु कीदृशम संकट कारणम दृश्यते। आज गांव में किस प्रकार का संकट संकट का कारण देखने को मिलता है, किस प्रकार का संकट, तो वही है भूमि विवाद हो गया है, जातिगत विवाद हो गया है, और दल मतलब जैसे पार्टी बनाना वो हो गया है। देखिए ये सारी सारी चीजें हैं। देखो अद्यत्वे ग्रामेषु समाजे च, गांव की समाज में क्या हो रहा है, राजनीति प्रसारण, दल प्रतिबद्धता, जातिवाद विवादः, भूमि विवादः और संकट कारणम दृश्यते, यही संकट के कारण दिखाई देते हैं। यहाँ पर देख लीजिए अद्यत्वे, अद्य मतलब आज, और और यहाँ पर ग्रामेषु में देखें सप्तमी का बहुवचन, की दृश्यम माने किस प्रकार का, संकट कारण माने संकट को, संकट के कारण को, द्वितीय का एक वचन, दृश्यते दृश्यते दृश्यन्ते, दृश्य धातु से बना हुआ है और कर्मवाचकी क्रिया में ये लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन।
यहां पर भी ग्रामेषु समाजे, समाजे में सप्तमी का एक वचन और ग्रामेषु में सप्तमी का बहुवचन, चा माने और, राजनीति प्रसारण में तृतीया का एक वचन। राजनीति के प्रसार से, राजनीति के प्रसार से मतलब दो पार्टियां हो रही हैं, छोटी छोटी पार्टियां हैं, लेकिन उनमें क्या है, पार्टी बंद होने की वजह से आपस में मेल नहीं है। दल प्रतिबद्धता, दो दो दल बने हुए हैं, तीन तीन दल बने हुए हैं, ये उस दल का है, ये उस दल का है, समूहों में बट गए हैं, इसलिए लोग क्या है, विवाद करते हैं। जाति बाधा और ऊंच नीच का भेदभाव भी है गाँव में बहुत ज्यादा। भूमि विवाद तो भाई भाई में भी कर लेते हैं और उसमें झगड़े होते हैं। यही संकट का कारण आजकल गाँव में देखने को मिलता है। ठीक, तो इस प्रकार से गांव में ये सारी चीजें देखने को मिल रही और इसी कारण से गांव का लोगों का विकास नहीं हो पा रहा है। प्रश्न क्रमांक दूसरा हमारा दिया हुआ है। प्रश्न क्रमांक दूसरे में क्या दिया हुआ है देखें जरा। अधोलिखिता नाम पदानाम, नीचे जो हमारे लिखे हुए पद हैं उन पदों की प्रकृति और प्रत्यय विभागम लिखत, अलग अलग करके लिखना है। देखिए अधो, अधा मतलब नीचे, लिखता नाम माने लिखे हुए, पदा नाम माने पदों को, प्रकृति और प्रत्यय विभागम करो। जो हमारे नीचे ये पद लिखे हुए हैं, सबसे पहले एक लिखा है संस्कृति, दूसरा लिखा है ग्राम्यम, तीसरा लिखा हुआ है अवरुद्धम, चौथा लिखा है वैज्ञानिका, फिर लिखा है कदा। इन शब्दों की प्रकृति मतलब जिस शब्द से ये निर्माण हुए हैं और इनके पीछे जुड़ने वाला प्रत्यय कौन सा है, ये शब्दों को हमें क्या करना है, इसमें लिखना है। आप देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये आप देखें। अब मैं आपको बता रहा हूं कि इसमें ये लिखे हैं संस्कृति। सबसे पहला शब्द क्या दिया हुआ है, संस्कृति। अब संस्कृति शब्द में सम ये लगा हुआ है तो ये प्रकृति है, प्रत्यय है कि उपसर्ग है? सर यहाँ या उपसर्ग की तो बात की ही नहीं गई है, तो सर आप उपसर्ग क्यों बता रहे हो, ऐसी भी बात कह सकते हैं आप, कह सकते हैं ना। चलिए मैं आपको बता दूं, किसी शब्द का निर्माण होता है तो वो या, या तो धातु से होता है या शब्द से होता है, ठीक। अब वो और प्रत्यय, प्रत्यय लगेगा उसमें आगे पीछे जुड़ने वाला प्रत्यय, और आगे कोई ना कोई उपसर्ग हो सकता है। जरूरी नहीं है कि प्रत्यय के साथ में उपसर्ग ही आता है, तो प्रत्यय उपसर्ग दोनों भी हो सकते हैं, हो सकता है केवल प्रत्यय भी हो, बस इसके अलावा कुछ ना कुछ आपका होता ही है। अब इसमें इन्होंने कहा है संस्कृति, तो इसमें सम उपसर्ग लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? सम उपसर्ग लगा हुआ है, क्री धातु है, और जो आपकी प्रकृति कहलाएगी, क्री धातु आपकी क्या कहलाएगी? प्रकृति कहलाएगी। और इक्तन प्रत्यय है, इक्तन प्रत्यय है, ये कृदंत प्रत्यय है, इसमें शेष बचेगा हमारा ती। देखिए इसमें ना की संज्ञा हो जाएगी और का की संज्ञा हो जाएगी। ना की संज्ञा होगी आपकी हलंत्यम से, किससे होगी? हलंत्यम से, और का की संज्ञा होगी आपकी लसक्वत तद्धिते, लसक्वत तद्धिते, इसकी संज्ञा हो जाएगी। और जिसकी संज्ञा होती है उसका क्या हो जाता है, तस्य लोपा से लोप हो जाता है। इतना तो मैं आपको ये बता दे रहा हूं, ठीक। इनका लोप हो जाएगा तो आपका देखिए इसमें ई की मात्रा और ता बच गया है, तो ये आपका ती बच जाएगा, बच जाएगा। अब क्री क्री और ती जुड़ेगा तो कृति बन जाएगा और शम का मां बिंदी में परिवर्तन हो जाएगा और सुट का आगम होकर के संस्कृति यहां बन जाएगा, ये शब्द बन जाएगा, ठीक। प्रथमा का एक वचन। फिर लिखा है ग्राम्यम, तो ग्राम्यम में ग्राम आपका शब्द रहेगा, ये ग्राम आपका शब्द रहेगा और ये सूत्र रहे, वो प्रत्यय रहेगा यत, यत प्रत्यय में या शेष रहेगा आपका, ठीक। और इसमें सु, इसका सूत्र यत प्रत्यय का सूत्र है अचो यत, अचो यत, ये आपका इसमें सूत्र लगता है, जिसके कारण से ये सूत्र आपकी क्या है, इसकी संज्ञा करता है। इसमें या शेष रहेगा, इसमें ती शेष रहेगा और सीधे सीधे बन जाएगा ग्राम यत बराबर ग्राम्य, ग्राम्य, और रूप चल जाएगा ग्राम्य ग्राम्य ग्राम्यम, ऐसे बन जाएगा। इसके बाद लिखा हुआ है अवरुद्धम, इसमें अव उपसर्ग है। देखिए इसमें कोई उपसर्ग नहीं है, इसमें कोई उपसर्ग नहीं है, लेकिन इसमें फिर उपसर्ग आ गया। जैसे इसमें उपसर्ग था, इसमें भी ये उपसर्ग आ गया है। अव उपसर्ग है, रुध धातु है, रोकने के लिए, रुध धातु रोकने के लिए, और कित प्रत्यय है तो इसमें क्या है आपका, ये ता ता शेष बचेगा और का की संज्ञा लसक्वत तद्धिते और तस्लोपा से हटा दिया जाएगा, तो ता शेष बचेगा। रुध धातु है मतलब ये हमारा कृदंत प्रत्यय है। ग्राम इसमें शब्द है तो ये मान के चलिए ये हमारा तद्धित प्रत्यय है, ठीक है बेटा। आगे चले, फिर इसके बाद लिखा हुआ है वैज्ञानिका, तो विज्ञान इसमें शब्द है और ठक प्रत्यय है, ठक को एक आदेश हो जाता है, ठक को एक आदेश होता है, बनता है वैज्ञानिक बन जाएगा और प्रथमा का एक वचन लग जाएगा तो वैज्ञानिका, वैज्ञानिका वैज्ञानिक वैज्ञानिका ऐसे बन जाएगा, ठीक। तो इसमें ठक प्रत्यय से वृद्धि हो जाती है तो ई को आई वृद्धि हो जाएगी, तो यहाँ दो मात्राएं आ जाएंगी एक प्रत्यय के योग से, इतना ध्यान रख लेना, ठीक। यहाँ आपका वैज्ञानिका बन जाएगा, क्या बन जाएगा, वैज्ञानिका। इसमें आपका ठक में अक और अक को एक आदेश हो जाता है, ठीक। अक को ठक रहेगा, ठक में अक हो जाएगा, यहाँ एक हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ लिखा हुआ है कदा, कदा माने कब, तो ये कत से बनता है आ प्रत्यय के योग में, तो ता के स्थान पर दा हो जाता है जसत्व संधि के आधार पर, तो कद और आ जुड़ेगा तो बनेगा कदा, ठीक, बन जाएगा कदा। अब यहां पर एक बात ध्यान रखना कि ये प्रकृति और प्रत्यय में आपको, ये आपकी प्रकृति है, ये आपकी प्रकृति है, ये आपकी प्रकृति है, ये आपकी प्रकृति है और ये आपकी प्रकृति है, ये आपकी प्रकृति है। पीछे जुड़ने वाले जो जितने में गोला लगा हुआ है ये आपके सब प्रत्यय कहलाएंगे।
ठीक, अब आपसे प्रश्न कैसा आएगा सर आप बता दीजिए, तो आपको मैं बता दूं, उससे पूछेगा कि इसका निम्नलिखित का प्रकृति और प्रत्यय अलग करिए, तो आपको यहाँ ये अलग करना पड़ेगा, ऐसे ऐसे अलग करना पड़ेगा। फिर और दूसरे प्रकार से प्रश्न कैसे आएगा, आपको ये बना के दे दिया जाएगा कैसे कि सम, क्री और कित, कितिन, इक्तिन प्रत्यय जोड़ने से कौन सा शब्द बनता है, तो आपको ये शब्द लिखना पड़ेगा संस्कृति। दो प्रकार से ही आपके में इसमें प्रश्न आएगा, ज्यादा इसमें कुछ नहीं आएगा। सूत्र तो इसलिए नहीं पूछे जाएंगे क्योंकि वो थोड़ा सा अंदर थोड़ा सा जटिल हो जाता है, तो इतना अंदर उनका पूछने का जरूरत नहीं है। ठीक है बेटा, आगे चलते हैं। इसके बाद प्रश्न दिए हुए हैं हमारे, प्रश्न नंबर तीसरा है जिसमें लिखा है संधि विच्छेदम कुरुता। संधि विच्छेद करना मतलब इनके अलग अलग करना है। संधि विच्छेदों को कैसे करेंगे वो आप देख लीजिए। इसमें लिखा है ग्रामे अद्य अद्यपि, ग्रामे ग्रामे अद्य, ग्रामे अद्य अपि, इस प्रकार से आप इसको अलग अलग कर सकते हैं। ठीक, ऐसे अलग हो गया। एतत् लाभा, तो एतत् एतत् प्लस लाभ बराबर एतत् लाभा, और धनार्जनम धन प्लस अर्जनम, धन प्लस अर्जनम चा प्लस इति, और प्राचीनोक्ति प्राचीन प्राचीन प्लस उक्ति बराबर प्राचीनोक्ति हो जाएगा। ठीक, अब इतना ध्यान रख लेना कि ये इसकी केवल संधि विच्छेद है और संधि विच्छेद के अलावा भी इसमें कुछ होता है। संधियों को बनाना, जोड़ना, ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये तो केवल रट्टा मार पढ़ाई है कि मैंने केवल एक्सरसाइज को सॉल्व कर लिया है और बहुत अच्छे से बनने लगी है, अगर परीक्षा में ये आ जाएगा तो मैं ऐसे कर दूंगा, ये देखो अलग मैटर करता है। अच्छी बात है कि अगर आप परीक्षा के लिए इस प्रकार की तैयारी कर रहे हैं तो समय की बचत होती है। देखो उन्होंने कहा कि ग्रामे अद्यापि अद्यपि आया तो हम लोगों ने ऐसे कर दिया, ठीक, लेकिन अब क्या है, बहुत अच्छे तरीके से हम लोगों को करना पड़ेगा। चलिए इसको आप देख लीजिए एक बार, ये आपका दिया हुआ है, दिया है। अब इसमें देखते हैं जो इसमें दिया हुआ है ग्रामे अद्य, तो इतना यहां से लेकर के यहां तक आपकी होगी संधि कौन सी, पूर्व रूप। कौन सी संधि होगी बेटा, पूर्व रूप संधि होगी। ठीक, यहां यहां पूर्व रूप संधि और यहां आपकी होगी दीर्घ संधि। कौन सी होगी यहां, यहां दीर्घ संधि। ठीक, अब यहां और यहां पर सर कौन सी संधि होगी, तो यहां होगी आपकी हल संधि। कौन सी संधि, हल, जिसे आप व्यंजन संधि के रूप में भी जानते हैं।
यहां, ठीक। और यहां पर सर कौन सी संधि होगी? तो यहां पर भी आपकी दीर्घ संधि होगी। कौन सी होगी? दीर्घ संधि। यहां सर कौन सी होगी? तो यहां गुण संधि होगी। कौन सी बेटा? यहां आपकी गुण संधि होगी। यहां कौन सी संधि होगी? यहां भी आपकी गुण संधि ही होगी। लेकिन कैसे होगी वो मैं आपको अब बता रहा हूं, ठीक। ये तो मैंने आपको बताया है कि ये परीक्षा में आपके इतना पूछा जाएगा कि इसमें कौन सी संधि है तो आप बता देना ये संधि है, इसमें कौन सी संधि है तो आप बता देना ये संधि है, इसमें बताना कि इसमें कौन सी संधि है तो ये बता देना, इसमें कौन सी संधि है तो आप ये बता सकते हो, बता सकते हैं। इसमें आपसे पूछे तो ये संधि बता देना, ठीक। लेकिन अब जब दोनों शब्द ये आ जाते हैं आपके पास इस प्रकार से, ये आ गया, जैसे इसमें लिखा हुआ है ग्रामे प्लस ग्रामे प्लस अपि, वो अद्य प्लस अपि, ये आ गया। अब उन्होंने कह दिया इससे बनने वाला शब्द कौन सा है, तो इसको कैसे जोड़ेंगे? कुछ नहीं करना है, ये ए लिखा हुआ है, पूर्व रूप संधि कहती है कि पहले पद में ए आ जाए तो पीछे वाले आ को अवग्रह के रूप में कर देते हैं और द्या यहां जोड़ देते हैं। अब इसमें छोटा आ है और अद्यापि का अपि का आ है, तो दोनों को मिलाया तो दीर्घ संधि हो जाएगी और यहां ऐसे जुड़ जाएगा, तो ग्रामेद्यापि बन गया कि नहीं बन गया? ये आपकी इसमें दीर्घ संधि हो गई है। अब यहां पर देख लेना है आगे, एतत् लाभ, एतत् प्लस लाभ दिया हुआ है, ये दिया एतत् प्लस लाभ, तो इसको हम सर कैसे जोड़ेंगे? तो इसमें कुछ नहीं करना है, ता के बाद अगर ला दिखता है तो ता के स्थान पर ही ला कर दिया जाता है। तो ये हमारा व्यंजन संधि है, लेकिन इसमें संधि तो है हमारी लत्व। कौन सी संधि है? लत्व संधि है इसमें। और लत्व संधि का सूत्र होता है तोरली। कौन सा? तोरली। तोरली हमारा इसमें सूत्र रहेगा, जो आपको ता के बाद अगर ता आता है तो क्या होता है? लकार हो जाता है। ता के स्थान पर ए तत् की जगह ए तल हो जाएगा, एतल लाभा, ये हो गया यहां। अब इसको जोड़ेंगे तो ये बनेगा हमारा एतल लाभा, बन गया ना एतल लाभा। इस प्रकार से यहां पर हमारी व्यंजन संधि हो जाएगी। ठीक, आगे देखें, आगे दिया हुआ है इसमें धन अर्जना, धन अर्जनम, धन प्लस अर्जनम, धन प्लस अर्जनम, धन प्लस अर्जनम की बात करते हैं तो यहां पर आ आ जाएगा और यहां पर आ आ जाएगा, दोनों को मिलाएंगे बड़ा आ बनेगा, बन जाएगा बड़ा आ। तो कौन सी संधि आ जाएगी बेटा यहां? यहां दीर्घ संधि आ जाएगी।
और आ आ मिलकर के यहाँ क्या बना लेगा, बड़ा आ बना लेगा। अब इसमें से क्या करना है कि धन, धन लिख दिया ना, क्योंकि आ निकल गया है तो ना आधा पड़ जाएगा, और यहाँ आ और दोनों को मिलाया, यहाँ पर आ निकल गया है तो यहाँ बन जाएगा जन्म, और आ को इसमें जोड़ देंगे तो बनेगा धना, धना और जन्म, धनार्जनम बन गया ना, धनार्जनम। तो यहाँ आपकी दीर्घ संधि हो जाएगी। सूत्र इसका आपसे ज्यादा पूछा नहीं जाएगा परीक्षा में, इसमें सीधा रहेगा अकह सवर्णे, अकह सवर्णे दीर्घ, अकह सवर्णे दीर्घ, इसमें सूत्र रहेगा। ठीक है, तो आपका सीधा सीधा बन जाएगा अकह सवर्णे दीर्घ के आधार पर। ठीक, आगे चले तो दीर्घ संधि इसमें हो गई। अब इसके बाद अगला शब्द दिया हुआ है चेती। चेती अभी जस्ट इसके पहले ही बताया है मैंने, चा प्लस इति, और चा में से क्या ले लिया, ई ले लिया, और आ के बाद ई आने पर ए बन जाता है, ए बनता है, तो चा और ए और ती जोड़ दीजिए इसको, ए की मात्रा इस पर लगाओगे तो चे और ती लिख दोगे ज्यों कहते हो तो चेती बन जाएगा। तो चा इति बराबर चेती, तो इसमें आपकी गुण संधि हो जाएगी। कौन सी संधि? गुण संधि। फिर लिखा हुआ है प्राचीनोक्ति, प्राचीन प्लस उक्ति, तो यही देख लीजिए इसका आ और यहाँ इसका उ, दोनों को मिलाएंगे ओ बन जाएगा। बनेगा कि नहीं बनेगा? ठीक, बहुत सरल है, बहुत सरल। अगर आप लोग बस ध्यान ध्यान से देखते जाएंगे तो बिल्कुल कहीं पर भी आपको समस्या नहीं जाएगी। ओ बन गया। अब देखना प्राचीन, प्राचीन, प्राचीन में से देख लो आपने क्या निकाल दिया है, आ निकाल दिया है, तो ना आपका आधा हो जाएगा और यहाँ पर ओ आ जाएगा, और उक्ति में से उ निकल गया है तो आधा का और ती आपका यहाँ पर लिख जाएगा। अब देखो ओ की मात्रा ना में लगाएंगे तो देखिए यहाँ लग जाएगी ओ, और यहाँ से ओ निकल जाएगा और आधा का और ती जुड़ जाएगा। शब्द आपका बनेगा क्या? प्राचीनोक्ति। क्या बनेगा बेटा? प्राचीनोक्ति। तो यहां पर आपकी गुण संधि हो जाएगी, और गुण संधि का सूत्र आप लोगों को पता है, आद गुण। गुण संधि का सूत्र क्या है? आद गुण बन जाएगा। ये गुण संधि का सूत्र है आद गुण, सीधा सीधा है। देखिए आप अगर इसको समझते जाएंगे तो बहुत सरल है, नहीं समझ पाएंगे तो वही आपका क्या है, कठिन आपको लगेगा। अब इसके बाद दिया हुआ है चौथे नंबर का प्रश्न है कि अधोलिखितानाम वाक्यानाम संस्कृत भाषायाम अनुवादम कुरुत। ठीक, अधा माने नीचे, अधा का मतलब नीचे, और लिखता नाम माने लिखे हुए।
नीचे लिखे हुए जो वाक्यानाम माने वाक्य हैं, वाक्यों को संस्कृत भाषायाम, संस्कृत भाषा में अनुवादम माने अनुवाद, कुरुत माने करो। अब यहां पर देख लेना है कि जो ये लिखा हुआ है यहाँ विसर्ग संधि है, विसर्ग के स्थान पर ओ हो गया। पूरे शब्द में देखें तो षष्ठी विभक्ति का बहुवचन है, वाक्यानाम में षष्ठी विभक्ति का बहुवचन है, संस्कृत भाषायाम में सप्तमी का बहुवचन है, रमायाम, भाषायाम, कथायाम, लतायाम, तो सप्तमी का बहुवचन एक वचन रूप लगा हुआ है। अनुवादम माने अनुवाद को, तो द्वितीय विभक्ति का एक वचन। कुरुत जो लगा हुआ है मध्यम पुरुष का लगा हुआ है बहुवचन रूप, मध्यम पुरुष का बहुवचन रूप लगा हुआ है कुरुत, ध्यान रख लेना, ठीक। कुरुत कुरुताम कुर्वन, ठीक, करोत ये बनेगा हमारा कुरुत, कुरुताम और कुर्वन, फिर बनेगा आपका कुरु, कुरुतम और कुरुत, ऐसे बनेगा, ठीक। तो ये आपका लोट लकार का लगा हुआ है। अब हमारे देश में अधिक लोग गांव में रहते हैं, तो यहां पर आपने अभी प्रश्नों को सॉल्व किया है, प्रश्नों को सॉल्व किया है ना, तो प्रश्नों को सॉल्व किया है तो वहां लिखा हुआ था हमारे देश में अधिक लोग गांव में रहते हैं, तो हमारे के लिए अस्माकम, ठीक, हमारे के लिए मैंने बताया था षष्ठी विभक्ति का बहुवचन लगेगा और अस्मत् के रूप चलेंगे, तो इसमें बनेगा हमारा क्या, वयम, अस्मान, अस्माभि, अस्मभ्य, अस्मभ्य, अस्माकम। क्या आ जाएगा यहाँ, अस्माकम। अस्माकम देश में सप्तमी विभक्ति तो देशे, अस्माकम देशे। अधिक लोग गांव में रहते हैं तो अधिकाह, देशे अधिकाह, ठीक, अधिका। अब लोग हैं तो बहुत सारे लोग हैं तो यहाँ जनाह कर दो, क्या कर दो, जनाह। मैं आपको सीधा सीधा बता रहा हूं, बिल्कुल सीधा सीधा, जो जो शब्द है वो लिखा हुआ है ऊपर उसी के नीचे नीचे संस्कृत लिखता हूं। अस्माकम देशे अधिकाह जनाह, गांव में देखिए क्या हो जाएगा, गांव में तो ग्रामस वो ग्रामे, और रहते हैं तो निवसंति, निवसंति। क्या दिक्कत है बताइए, गांव में ग्रामे, निव रहने के लिए निवसंति है, तो इसलिए बहुवचन पद है, बहुत सारे लोग हैं गांव में रहते हैं। अब ये आपने देख लिया, बिल्कुल सेम एक एक शब्द का अर्थ आप लोग अगर समझ रहे हैं, रूप देख रहे हैं, तो कहीं पर कोई समस्या आपको नहीं जाएगी। ये देखना आप संस्कृत का अनुवाद है, देखो जनाह ग्रामे निवसंति, जनाह ग्रामे निवसंति, ये आपको यहां से रब कर दो। अब आप देख लीजिए कहाँ, देखो संस्कृत भाषायाम अनुवादम, संस्कृत भाषा में अनुवाद हमारे के लिए क्या आ गया, अस्माकम आ गया, देश के लिए देशे, अधिका के लिए बहुवा, बहुत कह सकते हैं, और अधिक के लिए अधिका भी कर सकते हैं। बहुत सारे लोग हैं तो जनाह, ठीक, गांव में तो ग्रामे, रहते हैं तो निवसंति, अस्माकम देशे बहुवा जनाः ग्रामे निवसंति। आ गया कि नहीं आ गया बेटा? बिल्कुल। यहाँ जो बहुवा आया है बिल्कुल भी दिमाग से ये निकाल दीजिए, तो वहां अधिका शब्द लिख देंगे तो भी आपका बिल्कुल सही है। ठीक, चलिए फिर लिखा हुआ है प्राचीन काल में गांव का जीवन सुखमय था। प्राचीन काल में तो प्राचीन काले गांव का ग्रामस्य जीवन जीवनम सुखमयम सुखमयम था आसीत। प्राचीन काल में गांव का जीवन सुखमय था। तो यहाँ पर सप्तमी विभक्ति का एक वचन, क्यों? क्योंकि मैं लगा हुआ है प्राचीन काल में, तो सप्तमी विभक्ति का एक वचन। गांव का तो का का के की षष्ठी का है, तो गांव का ग्रामस्य जीवन जीवनम सुखमय सुखमयम था आसीत। एक एक शब्द पर चर्चा यहाँ पर की जा रही है इससे, ताकि आपसे ये अनुवाद भी बनने लगे। देखिए थोड़ा सा आपको प्रयास ये करना पड़ेगा कि आपको ये रूपों का तो देखो आपको करना पड़ेगा। आपने देखा है कि YouTube पर मेरी वीडियो भी पड़ी है कि इस रूपों को कैसे आपको पढ़ना है, कैसे सीखना है, पढ़ी हुई है ना रूप सिखाने की ट्रिक, तो आप उसको भी देख लीजिए अच्छे से। तो ध्यान रखना, क्योंकि रूप कैसे सीखे जाते हैं, रूप किसी को देख कर के नहीं सीखे जाते हैं, आपके अंदर के अंदर जो भाव जगेगा आप तभी रूप सीख पाएंगे, नहीं तो रूप भूल जाएंगे। ठीक, फिर इसके बाद दिया गांव में न्यूनतम सुविधाएं हैं, और स्वाभाविक सी बात गांव में कम सुविधाएं हैं, तो इसके लिए आपको देखो संस्कृत भाषा में अनुवाद कर दो, गांव में तो सप्तमी विभक्ति, ग्रामे न्यूनतम माने न्यूनतमा सुविधाएं, सुविधा अस्ति है, गांव में न्यूनतम सुविधाएं हैं। ठीक, बन गया। गांव में कम सुविधाएं हैं वही तो न्यूनतम है। ठीक है ना बेटा, अनुवाद आपको समझ में आया। आगे देखें, गांव के लोग नगरों में जीविका पाते हैं। जीविका का मतलब पैसा, भाई उसी से तो उनका भरण पोषण होता है, उसी से उनका परिवार चलता है। तो गांव के लोग देख लीजिए, संस्कृत भाषा में इसका अनुवाद देख लीजिए, ग्रामस्य गांव के, का के की का चिन्ह षष्ठी विभक्ति में है, इसलिए गांव के, तो ग्रामस्य लोग जनाह, देखिए बहुत सारे लोग हैं ना, इसीलिए जनाह। नगरा नगरों में तो नगरेशु, सप्तमी में लगा है ना, इसलिए सप्तमी का बहुवचन आ गया है। गांव के लोग नगरों में जीविका पाते हैं तो जीविका लभन्ते।
भाई जीविका मतलब रोजगार, वो कुछ काम करने के लिए कुछ ना कुछ प्राप्त करते हैं, तो जीविका, जीविका पाते हैं, तो लभ धातु प्राप्त करने के अर्थ में लभते लभेते लभन्ते, तो लट लकार आत्मनेपद की क्रिया लगी हुई है, बहुवचनांत पद लगा हुआ है। ठीक है, हो गया कि नहीं हो गया? तो यहां षष्ठी का एक वचन, यहां प्रथमा का बहुवचन, सप्तमी का बहुवचन, जीविका में प्रथमा का एक वचन, लभते लभेते लभन्ते, लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन रूप। आगे देखें, इसके बाद अगला दिया हुआ है, गांव में आज स्वर्ग की कल्पना नहीं है। गांव में आज हम स्वर्ग की कल्पना नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते हैं? क्योंकि अब गांव में जातिगत विवाद, दुनिया भर के भेदभाव होने लगे, इसीलिए स्वर्ग की कल्पना नहीं कर सकते। गांव में तो सप्तमी का एक वचन, गांव में तो सप्तमी विभक्ति का एक वचन। आज, आज मतलब इस समय की बात कर रहे हैं, आज वर्तमान एक एक दिन की बात नहीं कर रहे हैं, अब पूरे वर्तमान आज की कर रहे हैं। तो इस समय जो हमारा चल रहा है तो अधुना शब्द आ जाएगा। इस समय, इस समय गांव में इस समय हम क्या है, स्वर्गस्य माने स्वर्ग की, काके की, षष्ठी का एक वचन लगा हुआ है, तो स्वर्गस्य कल्पना न विद्यते, नहीं की है, ठीक, कल्पना नहीं है। आज हम स्वर्ग की कल्पना नहीं कर सकते हैं। विद्यते विद्येते विद्यन्ते लगा हुआ है, मतलब आज हम बिल्कुल भी स्वर्ग की कल्पना गांव में नहीं कर सकते। आगे देखें, अगला प्रश्न दिया हुआ है, अधोलिखित पदानाम स्ववाक्येषु प्रयोगम कुरुत। ठीक, अधा माने नीचे, लिखिता नाम माने षष्ठी का बहुवचन, नीचे लिखे हुए पदानाम माने पदों को, स्ववाक्येषु अपने स्वयं के वाक्यों में, प्रयोगम माने प्रयोग, कुरुत माने करो। जो आप अपने स्वयं से वाक्य बना सकते हैं उन वाक्यों का प्रयोग संस्कृत में, इन वाक्यों का प्रयोग करना है। जैसे निर्वहंती, अधुना, निर्वहंती का मतलब होता है निर्वाह करना है, या उसको किसी प्रकार से भरण पोषण करना। अधुना माने इस समय, पुरा माने प्राचीन, कदा माने कब, पलायते माने होता है भागना या पलायन करना, एक स्थान से दूसरी जगह जाना। इन शब्दों के आधार पर यहाँ वाक्यों का निर्माण करना है, तो आप किसी भी प्रकार से कर सकते हैं। देखें जैसे ये लिखे हुए हैं, ये लिखे हैं, देखें निर्वहंती शब्द आया है, निर्वहंती में जनाः स्वग्रामीण संबंधम अपि निर्वहंती। ठीक, अब ये, ये क्या है क्या है आप अपने पाठ से भी इनको अलग करके छांट करके लिख सकते हैं। यहां पर इसका अर्थ देखिए, जना माने लोग, स्वग्रामीण माने अपने गांव से, संबंधम माने संबंध, अपि माने भी, निर्वहंती अर्थात शहर में रहने के बाद भी आज ऐसे कई लोग हैं जो अपने गांव से क्या है, संबंध रखते हैं। उन्होंने परित्याग नहीं किया है, त्याग नहीं किया कि हम गांव नहीं जाएंगे। आज भी वह अपने गांव से क्या करते हैं, संबंध रखते हैं। फिर इसके बाद दिया हुआ है अधुना, अधुना शब्द दिया हुआ है जिसमें उन्होंने कहा अधुना वृष्टि न अभवत, आज इस समय वृष्टि नहीं हो रही है। आज क्या है, आज वृष्टि नहीं होगी। अधुना, अधुना माने इस समय, वृष्टि ना माने नहीं, अभवत माने होगी, नहीं हुई थी।
आज वृष्टि नहीं हुई थी। ठीक, अब यहां देखें, अब पुरा पुरा भारतवर्षः संपन्नम आसीत, पहले भारतवर्ष हमारा क्या था, संपन्न देश था। आज हमारे देश में क्या है, बोले पहले भारतवर्ष को सोने की चिड़िया कहा जाता था, आज नहीं कहा जाता है। पहले बहुत सारी संपन्न राजाओं के पास बहुत धन दौलत होती थी, तो पूरा शब्द प्रयोग कर लिया। कदा, कदा माने कब, तुम कदा पठसी, तुम कब पढ़ते हो, तुम कब पढ़ते हो। ठीक, पलायति भिक्षुका नगरम प्रति पलायति, जो भिखारी हैं वो नगर की ओर क्या कर रहे हैं, पलायन कर रहे हैं। अब अब ऐसा कह सकते हैं कि ग्रामीण ग्रामीण वासिनः क्या है, नगरम प्रति पलायति। ठीक, गांव के लोग क्या कर रहे हैं, गांव शहर की ओर पलायन कर रहे हैं। ठीक है, तो ये आपको क्या करना है, इस प्रकार से वाक्य बनाना है। बहुत सारे वाक्य हैं, आप भी बनाइएगा, कोशिश करिएगा। ठीक, आज की क्लास हमारी यहीं तक रहेगी। हम लोगों ने ये अपना लिखित अभ्यास पूरा कर लिया है और बहुत जल्द हम अगला पाठ आपके लिए लेकर के आएंगे। तो आप लोग निश्चिंत होकर के मस्ती के साथ पढ़ते रहिएगा और हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। हम आप आशा करते हैं कि आप लोग, आपका उज्जवल भविष्य हो, आप लोग अच्छे से पढ़ते रहिएगा। ठीक, बस आप किसी भी माध्यम से हो, डरने की आपको बात नहीं है, क्योंकि हर चीज का एक समस्या का समाधान होता है। आपकी समस्या का समाधान magnet brains परिवार है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर यत्र तत्र सर्वत्र भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आप लोगों को निःशुल्क शिक्षा देने का कार्य कर रहा है। मतलब आपसे कोई भी रुपया पैसा नहीं ले रहा है, बस ये मान लीजिए कि सर्वजन हिताय, सबको शिक्षा देने का कार्य हमारा magnet brains परिवार कर रहा है। तो आप लोग बच्चे से बढ़िया पढ़ते रहिएगा, चाहे आप किसी भी माध्यम के हो, सी बी एस ई आपका इंग्लिश मीडियम हो, चाहे हिंदी मीडियम से हो, यू पी बोर्ड से हो, बिहार बोर्ड से भी हो, एम पी बोर्ड से हो, कहीं से भी हो, क्योंकि उच्च गुणवत्ता के साथ हाई क्वालिटी एजुकेशन प्लेटफॉर्म है ये, तो उच्च गुणवत्ता के साथ आपको योग्य शिक्षकों के द्वारा यहाँ पर शिक्षा दी जा रही है। मैं हाँ आप लोगों को एक सूचना देना चाहता था, बहुत अच्छी सूचना ये है कि अगर आप लोगों को परीक्षा में अच्छे अंक लाने हैं, बहुत अच्छे अंक लाने की कोशिश कर रहे हो, तो आपको चुनिंदा क्वेश्चन बैंक अर्थात जो हमारे यहाँ का जो पूरा संपूर्ण कोर्स का एक हमारा नोट्स तैयार किया जा रहा है और बहुत अच्छा कोर्स है, तो आप लोग देर नहीं करिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाएंगे, ई नोट्स और ई बुक्स के माध्यम से यहाँ से नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। तो आप लोग यहाँ से बहुत अच्छे नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं। बस मैं इतना कहूँगा कि चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करते जाइएगा। अगले वीडियो तक हमारे साथ बने रहिएगा। जयतु संस्कृतम, जयतु भारत।